वस्तुओं की पुनरावृत्ति। एन असमान वस्तुओं में से एक बार में आर वस्तुएँ लेने पर बने क्रमचयों की संख्या ज्ञात करना, जबकि प्रत्येक वस्तु किसी भी विन्यास में चाहे कितनी बार ली जा सके। स्पष्ट है कि अभिष्ट क्रमचयों की संख्या उतनी ही होगी जितनी एन असमान वस्तुओं से आर रिक्त स्थानों को भरने की, जबकि प्रत्येक वस्तु चाहे कितनी ही बार प्रयुक्त क्यों ना हो जाए। पहले स्थान को एन प्रकार से भरा जा सकता है, क्योंकि दी हुई एन वस्तुओं में से प्रत्येक वस्तु उस स्थान को भर सकती है। पहला स्थान भर जाने पर दूसरा स्थान भी एन प्रकार से भरा जा सकता है, क्योंकि जो वस्तु पहले स्थान पर रख दी गई है उसका प्रयोग पुनः किया जा सकता है। इस प्रकार पहले दो स्थान n into n equal to n square प्रकार से भरे जा सकते हैं। पहले दो स्थान एन स्क्वायर प्रकारों में से किसी भी प्रकार से भरे जा चुके हों, तीसरा स्थान भी एन प्रकार से भरा जा सकता है। अतएव पहले तीन स्थान एन स्क्वायर इंटू एन बराबर एन क्यूब प्रकार से भरे जा सकते हैं, इत्यादि। तो इस प्रकार यह बात स्पष्ट है कि जितने स्थान भरे जाने हैं एन का घातांक भी उतना ही है। इस प्रकार आर स्थान एन का पावर आर प्रकार से भरे जाएँगे। अतः क्रमचयों की अभिष्ट संख्या एन का घात आर है। पहला प्रश्न दिया गया है कि किसी व्यक्ति ने छह पत्र लिखे, यदि उस नगर में तीन डाकखाने हो तो बताइए कि वह कितनी तरह से पत्रों को डाकखाने में डाल सकता है। तो व्यक्ति पहला पत्र को तीन डाकखानों में से किसी एक में तीन प्रकार से डाल सकता है। इसी तरीके से दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां पत्र भी तीन तीन तरीकों से डाल सकता है। तो अभिष्ट जो प्रकार होंगे उसे हम लिखेंगे तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन, अर्थात तीन का घात छह बराबर सात सौ उनतीस। अगला प्रश्न है कि किसी कमरे में पाँच अलमारियाँ हैं, उनमें तीन पुस्तकें कितनी प्रकार से रखी जा सकती हैं। चूँकि इसमें कंडीशन नहीं दिया गया है, इसका मतलब है कि सभी पुस्तकों को एक अलमारी में भी रखा जा सकता है। तो पहली पुस्तक पाँच अलमारियों में से किसी में भी रखी जा सकती है। इसी प्रकार दूसरी और तीसरी पुस्तकों को भी पांच-पांच अलग-अलग प्रकारों से रखा जा सकता है। तो कुल पुस्तक रखने के प्रकार बराबर पांच गुना पांच गुना पांच बराबर एक सौ पच्चीस। अगला प्रश्न, सौरभ के छह मित्र हैं, उनमें से एक अथवा अधिक को वह रात्रि भोज पर कितने प्रकार से निमंत्रित कर सकता है? तो यहाँ पर किसी एक मित्र को बुलाने की दो स्थितियाँ होंगी, या तो वह उसे बुलाएगा या तो वह नहीं बुलाएगा।
तो इसे हम लिखेंगे कि किसी मित्र को रात्रि भोज पर बुलाने की दो स्थितियाँ हो सकती है या दो स्थितियाँ है, बुलाया जाए या ना बुलाया जाए। तो इस प्रकार छह मित्रों को रात्रि भोज पर बुलाने अथवा ना बुलाए जाने के सभी संभव प्रकार बराबर दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो, अर्थात दो का घात छह, यह हमें मिल जाएगा चौसठ। उपर्युक्त प्रकारों में वह स्थिति भी सम्मिलित है जिसमें किसी भी मित्र को ना बुलाया जाए, तो उसे हम इसमें घटा देंगे। तो अतः निमंत्रित करने के अभिष्ट प्रकारों की संख्या बराबर चौसठ ऋण एक बराबर तिरसठ। अगला प्रश्न है कि किसी परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए निर्धारित चार विषयों में से प्रत्येक में उत्तीर्ण होना आवश्यक है। कुल कितने तरीकों से कोई एक परीक्षार्थी उक्त परीक्षा में अनुत्तीर्ण हो सकता है? तो इसे हम लिखेंगे कि एक विषय में निर्धारित अंक प्राप्त न होने पर परीक्षार्थी अनुत्तीर्ण हो सकता है। तो प्रत्येक विषय में उत्तीर्ण या अनुत्तीर्ण होने के दो तरीके। इसी प्रकार चार विषयों में परीक्षार्थी द्वारा निर्धारित अंक प्राप्त करने या न करने की कुल संभव प्रकार बराबर दो का घात चार बराबर सोलह। लेकिन इसमें एक स्थिति वह है जब विद्यार्थी सभी अर्थात चारों विषयों में न्यूनतम अंक प्राप्त कर लेता है तथा उत्तीर्ण हो जाता है। तो इस स्थिति को छोड़ देने पर विद्यार्थी के अनुत्तीर्ण होने के प्रकार बराबर सोलह ऋण एक बराबर पंद्रह। अगला प्रश्न दिया गया है कि तीन इनाम चार लड़कों को कितने प्रकार से दिया जा सकता है, जबकि पहला प्रश्न, किसी लड़के को एक इनाम से अधिक ना मिले। तो यदि किसी लड़के को एक से अधिक इनाम ना मिले तो पहले इनाम को दिए जाने के प्रकार होगा चार, दूसरे इनाम को दिए जाने का प्रकार होगा तीन, क्योंकि एक से अधिक इनाम किसी को नहीं मिलना है। और तीसरे इनाम को दिए जाने के प्रकार तीन ऋण एक बराबर दो। तो अतः इनाम दिए जाने के अभिष्ट प्रकार बराबर चार गुना तीन गुना दो बराबर चौबीस। इसमें दूसरा प्रश्न दिया गया है, किसी लड़के को कितने ही इनाम मिल सकते हैं? तो इस स्थिति में पहले इनाम दिए जाने के प्रकार होगा चार, दूसरे इनाम को दिए जाने के प्रकार भी होगा चार, क्योंकि यहाँ पर एक से अधिक इनाम एक व्यक्ति को मिल सकता है। और तीसरे इनाम को दिए जाने के प्रकार भी चार होगा। अतः इनाम दिए जाने के अभिष्ट प्रकार बराबर चार गुना चार गुना चार, अर्थात चार का घात तीन बराबर चौसठ। इसमें तीसरा प्रश्न दिया गया है, किसी लड़के को सब इनाम ना मिले।
तो यदि किसी लड़के को सब इनाम ना मिले, तब इनाम दिए जाने के अभिष्ट प्रकार होगा चौसठ ऋण चार। इसका मतलब ये कि तीनों के तीनों इनाम एक ही व्यक्ति को ना मिले, ऐसी स्थितियाँ होंगी चौसठ ऋण चार बराबर साठ। वृत्तीय क्रमचय, सर्कुलर परमुटेशन। वृत्त की परिधि के चारों ओर वस्तुओं के क्रमचय को वृत्तीय क्रमचय कहते हैं। रेखीय क्रमचय जिसका हमने अब तक अध्ययन किया है तथा वृत्तीय क्रमचय जिसका हम अब अनुच्छेद में अध्ययन करेंगे। इसमें यह अंतर है कि रेखीय क्रमचय में प्रत्येक विन्यास के दो सिरे होते हैं, जबकि वृत्तीय क्रमचय या चक्रीय क्रमचय में कोई सिरा नहीं होता। चक्रीय क्रमचय में वस्तुओं की सापेक्ष स्थिति पर ध्यान दिया जाता है। पाँच अक्षरों A B C D E पर यदि हम विचार करें तो A B C D E ऐसा लिख सकते हैं, B C D E A ऐसा भी लिख सकते हैं, C D E A B ऐसा भी लिख सकते हैं, D E A B C ऐसा भी लिख सकते हैं और ई ए बी सी डी इस प्रकार भी लिख सकते हैं। या फिर इसे यदि हम एक चक्रीय क्रम में लिखें, एक वृत्त के चारों ओर एक दिशा के रूप में लिखें, तो इस तरीके से दर्शाया जा सकता है, ए बी सी डी और ई। तो इन दोनों विन्यासों में पहले विन्यास रैखिक है तथा एक दूसरे से भिन्न है, परंतु यदि ये किसी वृत्त की परिधि के चारों ओर रखे जाएँ, जैसा कि अभी चित्र दो में दिखाई दिया गया है, तो उन्हें भिन्न नहीं कहा जा सकता। इन सबके क्रम एक ही है। तो इस प्रकार वृत्तीय क्रमचय दो प्रकार के होते हैं। पहला, ऐसे वृत्ताकार क्रमचय जिसमें दक्षिणावर्त क्लॉकवाइज और वामावर्त अर्थात एंटी क्लॉकवाइज दिशाओं में कोई भेद नहीं होता, जैसे किसी माला में मोतियों के क्रमचय। यदि माला में मोतियों के क्रम को उलट दिए जाएँ तो भी माला पहले जैसे ही रहती है। अब इसका जो दूसरा प्रकार है यह है ऐसे वृत्ताकार क्रमचय जिनमें दक्षिणावर्त और वामावर्त क्रम में भेद होता है, जैसे कि एक गोल मेज के चारों ओर पुरुषों के क्रमचय। तो इस तरीके से जो दो चित्र बने हैं, एक है वामावर्त अर्थात एंटी क्लॉकवाइज और दूसरा है दक्षिणावर्त या फिर क्लॉकवाइज। दक्षिणावर्त और वामावर्त क्रमों में अंतर यह होता है कि एक में जो अक्षर दाईं ओर होता है वह दूसरे में बाईं ओर हो जाता है और एक में जो अक्षर बाईं ओर है वह दूसरे में दाईं ओर हो जाता है। तो इन सबसे हम प्रमेय का कंक्लूजन ले सकते हैं। एन विभिन्न वस्तुओं में से एक समय में आर लेने पर बने वृत्ताकार क्रमचयों की संख्या। पहला स्थिति, जबकि दक्षिणावर्त एवं वामावर्त में भेद होता है, यह होगा N P R upon R. और दूसरी स्थिति, जबकि दक्षिणावर्त एवं वामावर्त में भेद नहीं होता है, N P R upon two R. इसमें प्रश्न दिया गया है कि 10 भिन्न भिन्न प्रकार के फूलों से कितने प्रकार की मालाएँ बनाई जा सकती हैं। तो फूलों की माला जब आप बनाएँगे तो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज में आप भेद नहीं कर सकते कि किस तरीके से आपने इसको बनाया है। तो इसे हम लिखेंगे कि फूलों की माला में वामावर्त एवं दक्षिणावर्त में भेद नहीं होता है, अतः 10 फूलों की माला बनाने की कुल विधियाँ कुल विधियाँ होंगी एक बटे दो गुना दस ऋण एक का फैक्टोरियल, जो सरल करने पर हमें मिलेगा एक बटे दो गुना नौ का फैक्टोरियल। और आगे जब आप इसे सरल करेंगे तो आपको मिल जाएगा एक लाख इक्यासी हजार चार सौ चालीस। अगला प्रश्न, छह मित्र एक गोल मेज के चारों ओर कितने प्रकार से बैठाए जा सकते हैं? क्योंकि छह अलग-अलग व्यक्ति हैं तो आप इसमें या डिफरेंस कर सकते हैं कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन क्या है और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन क्या है। तो इस प्रकार हम लिखेंगे कि इसकी अभिष्ट विधियाँ बराबर छह ऋण एक का फैक्टोरियल बराबर पाँच का फैक्टोरियल, सरल करेंगे तो आपको मिल जाएगा 120। अगले प्रश्न में दिया गया है कि छह पुरुषों और चार महिलाओं को एक गोल मेज के चारों ओर कितने प्रकार से बैठाया जा सकता है यदि कोई दो महिलाएँ एक साथ ना बैठे। छह पुरुषों को एक गोल मेज पर बैठाने के प्रकारों की जो संख्या होगी उसे हम लिखेंगे छह ऋण एक का फैक्टोरियल। सरल करने पर आपको मिलेगा पांच का फैक्टोरियल बराबर 120। तो इसे हम चित्र के माध्यम से समझ सकते हैं कि छह पुरुषों के बीच में छह स्थान हैं जिनमें चार महिलाओं को बिठाया जा सकता है। तो इसके जो अभिष्ट प्रकार होगा इसे हम लिखेंगे छह पी चार या सिक्स पी फोर। सरल करने पर आप लिखेंगे फैक्टोरियल छह बटे छह ऋण चार का फैक्टोरियल, और आगे सरल करने पर आपको मिल जाएगा छह का फैक्टोरियल बटे दो का फैक्टोरियल बराबर 360। तो कुल अभिष्ट विधियाँ जो होंगी वो होंगी 120 और हम 360 को गुणा कर देंगे। दोनों को गुणा करने पर आपको मिल जाएगा तिरालीस हजार दो सौ।
अगला प्रश्न है, किसी परिषद के 11 सदस्य गोल मेज के चारों ओर कितने प्रकार से बैठ सकते हैं? यदि मंत्री और उपमंत्री ही प्रधान के पड़ोसी रहे। तो यहाँ पर तीन व्यक्तियों की बात हो रही है कि एक व्यक्ति है प्रधान, उसके दोनों ओर या तो मंत्री हो सकता है या तो उपमंत्री हो सकता है, अर्थात मंत्री और उपमंत्री अपने स्थान को आपस में बदल सकते हैं। तो इसे हम लिखेंगे कि यदि मंत्री, उपमंत्री और प्रधान को एक सदस्य मान लें तो शेष आठ सदस्यों को मिलाकर नौ सदस्य हुए, जिन्हें गोल मेज के चारों ओर नौ ऋण एक बराबर आठ और आठ के फैक्टोरियल तरीकों से बिठाया जा सकता है। और अब मंत्री और उपमंत्री प्रधान के पड़ोसी हैं तो ये दोनों दो फैक्टोरियल तरीके से रह सकते हैं। अतः अभिष्ट क्रमचयों की संख्या बराबर आठ का फैक्टोरियल गुना दो का फैक्टोरियल बराबर अस्सी हजार छह सौ चालीस। अगला प्रश्न है कि किसी समिति के पंद्रह सदस्य गोल मेज के चारों ओर कितने प्रकार से बैठ सकते हैं, जबकि मंत्री सभापति के बाईं ओर और उपमंत्री दाईं ओर बैठे। तो पूर्व प्रश्न और इस प्रश्न में अंतर यह है कि वहाँ पर मंत्री और उपमंत्री आपस में अपने स्थान को बदल सकते थे, लेकिन यहाँ पर ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि प्रश्न में इसमें दिया गया है कि मंत्री सभापति के बाईं ओर और उपमंत्री दाईं ओर बैठे। तो इसे हम लिखेंगे कि जब मंत्री सभापति के बाईं ओर और उपमंत्री दाईं ओर बैठे तो इनको एक सदस्य मान सकते हैं तथा शेष बारह सदस्यों को मिलाकर कुल तेरह सदस्य होते हैं, जिन्हें कि तेरह ऋण एक का फैक्टोरियल अर्थात बारह फैक्टोरियल तरीके से बैठ सकते हैं। तो अभिष्ट संख्या जो होगी यह बारह फैक्टोरियल होगी। भिन्न भिन्न प्रकार के बीस मोतियों में से दस मोतियों के कितने हार बनाए जा सकते हैं? तो हम यह जानते हैं कि n वस्तुओं में से r वस्तुओं को लेने पर क्रमचयों की संख्या होती है N P R upon two R. यहाँ पर n जो है ये बीस है और r का मान है दस। तो अभिष्ट क्रमचयों की संख्या हम लिखेंगे बीस पी दस बटे दो गुना दस। सरल करने पर आपको मिल जाएगा बीस का फैक्टोरियल बटे बीस ऋण दस का फैक्टोरियल बटे बीस का फैक्टोरियल। सरल करने पर आपको मिल जाएगा उन्नीस का फैक्टोरियल बटे दस का फैक्टोरियल, और यही अभिष्ट उत्तर है जो हमें ज्ञात करना। अगला प्रश्न है कि कितने प्रकार से सात लड़कों को एक गोल मेज के चारों ओर बैठाया जा सकता है ताकि दो विशेष लड़के एक दूसरे के पास पास हो, यह पहली स्थिति। और दूसरी स्थिति जब अलग अलग हो। तो इसे हम लिखेंगे कि सात लड़कों को एक गोल मेज के चारों ओर छह फैक्टोरियल अर्थात 720 प्रकार से बिठाया जा सकता है। एक लड़के को स्थिर करके दो लड़कों को एक साथ लेने पर बैठने के कुल प्रकार पाँच फैक्टोरियल अर्थात 120 होगा। दो विशेष लड़कों को आपस में दो फैक्टोरियल अर्थात दो प्रकार से व्यवस्थित कर सकते हैं। अब पहली स्थिति, जब दो विशेष लड़के एक दूसरे के पास पास हो, तब बिठाने के कुल प्रकार 120 गुना दो अर्थात 240 होगा। और स्थिति दो, जब दो विशेष लड़के अलग अलग हों, तब कुल तरीके होगा 720 ऋण 240 बराबर 480।